जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए, जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं इंडियन फोर्सेस में जाने की। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको अभी तक नॉलेज नहीं है ssc gd के बारे में, जबकि आप सभी को बता दूं ssc gd के माध्यम से आपका फौज की वर्दी पाने का जो सपना है वो पूरा हो सकता है। ssc gd के माध्यम से आप आठ फोर्सेस है जिनमें जा सकते हैं। कौन कौन सी वो फोर्स है, चलिए आपको बता देता हूं मैं। NIA, SSF, BSF, CISF, CRPF, ITBP, Assam rifle और एसएसबी। ये आठ फोर्सेस है जिनमें आप ssc gd का एग्जाम फाइट करके जा सकते हैं। ssc gd का मतलब होता है, जीडी का मतलब है जनरल ड्यूटी, एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, आप सभी को पता है ये बोर्ड है जो इनके लिए एग्जाम करवाता है। ठीक है लाडलो, इसके माध्यम से ये आठ फोर्स में जाने का आपका सपना पूरा हो सकता है। NIA, SSF, BSF, CISF, CRPF, ITBP, Assam rifle और एसएसबी, इनमें से वास्तविक रूप से ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है। ठीक है, बाकी जो ये अन्य हैं इन सभी को बोलते हैं सेंट्रल आर्मड पुलिस फोर्सेस। ठीक है, इन सभी को बोलते हैं सेंट्रल आर्मड पुलिस फोर्सेस। केवल एक एआर यानी असम राइफल जो है वो पैरामिलिट्री फोर्स है। ठीक है, इसकी जितनी भी कमांड होती है वो Army के अंडर होती है, बाकी सभी की कमांड अपने पास में होती है, जिनकी कमांड आईएजी या आईपीएस रैंक के जो ऑफिसर होते हैं वो जाके इनमें कमांड करते हैं, इनके डीजी पोस्टों पे होते हैं। इन सेनाओं में जाने का जो आपका सपना है वो पूरा हो सकता है। सबसे पहले अगर आप इसके क्राइटेरिया की बात करो तो मैं आपको बता दूं, इसमें एज का क्राइटेरिया अगर आप बात करेंगे जनरल कैटेगरी के लिए इसमें एज का क्राइटेरिया होता है अठारह से तेईस साल। ठीक है, ओबीसी के लिए इसमें तीन साल की छूट मिलती है, अठारह से छब्बीस साल हो जाता है। और एससी और एसटी के लिए, एससी और एसटी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपका इसमें एज का जो क्राइटेरिया है वो अठारह से अट्ठाईस साल हो जाएगा लाडलो, ध्यान रखिए। तो काफी अच्छा आपको एज क्राइटेरिया मिल जाता है। जितने भी बच्चे जो कि तैयारी करना चाहते हैं फौज की, उन सभी को इसका जो पेपर होता है इसके बारे में बता देता हूं। पहले आप देख लीजिए, इसकी notification में आपको कुछ चीजें बता देता हूं, उनको आप ध्यान से देख लीजिए। इसमें जो वैकेंसी रहने वाली है ऑल इंडिया पर इस बार लगभग साठ हजार पदों पर यह वैकेंसी रहने वाली है। इसके फॉर्म दिसंबर माह में निकलेंगे। जो भी बच्चा तैयारी करना चाहता है या इसमें जाने की जो इच्छा रखता है उसको अभी से तैयारी शुरू करनी पड़ेगी, क्योंकि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट होता है वो होता है पेपर। इसमें सौ नंबर का पेपर होता है। अलग अलग स्टेट वाइज इसकी मेरिट जाती है, हर एक स्टेट की इसकी मेरिट अलग अलग होती है। कैटेगरी वाइज इसमें आरक्षण भी होता है, इसलिए इसके आरक्षण के हिसाब से भी मेरिट अलग अलग होती है। मतलब जनरल के ऊपर रहेगी, ओबीसी की उससे नीचे, फिर एससी, फिर एसटी, फिर नक्सल, ऐसे अलग अलग रहती है, ठीक है। तो अभी ये पोस्ट होगी लगभग साठ से हजार से लेकर अस्सी हजार पदों की वैकेंसी आने वाली है, यानी काफी बड़ा आंकड़ा इस वैकेंसी का है और इसका पेपर ज्यादा हार्ड भी नहीं होता अगर आप अभी से तैयारी करते हो। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें टेंथ क्लास पास चाहिए, यानी मात्र टेंथ क्लास पास, आप भले ही कितने भी प्रतिशत से पास क्यों ना हो, आप आसानी से इसकी तैयारी कर सकते हो। मात्र टेंथ क्लास पास चाहिए। अगर बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर टेंथ में कितने परसेंटेज से होना चाहिए, भले ही आप तैंतीस प्रतिशत से भी पास हुए हैं तो भी मैटर नहीं करता है, आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपके किसी सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्री आई, गिरिश लग गया, उसके बाद में भी यानी वो जो स्टार लगता है, स्टार लग गया, हेस लग गया, फिर भी आप इसका फॉर्म भर सकते हो और इसमें नौकरी लग सकते हो लाड लो, ठीक है। चलिए आपको दिखाते हैं इसका जो क्राइटेरिया है बेसिकली क्या क्या आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज रहने वाली है। देखिए सबसे पहले तो जैसे मैंने बता दिया लगभग इसमें कितने पोस्ट की वैकेंसी रहने वाली है, साठ हजार पदों की वैकेंसी। ये ssc gd की ही notification है, इसमें आपको बता दूं, ये देखिए अलग अलग डिवाइड की हुई है वैकेंसी। इसी प्रकार से जैसे आपको बताऊं BSF में फीमेल के लिए सात हजार पांच सौ पोस्ट की वैकेंसी, सीआईएसएफ में आठ हजार चार सौ चौसठ पोस्ट की वैकेंसी, CRPF में पिछली बार वैकेंसी आई नहीं थी, जीरो थी, इस बार हंड्रेड परसेंट लगभग दस या चौदह या पंद्रह हजार की वैकेंसी रहने वाली है। एसएसबी में अलग वैकेंसी दिखा रखी है, ITBP की अपनी अलग दिखा रखी है, असम राइफल की अलग, यानी आपको पहले से ही दिखा देते हैं कि किस फोर्स में कितनी पोस्ट की वैकेंसी ये रहने वाली है। तो जिनका भी सपना है वो आप डिसाइड कर सकते हैं, आपको इनमें से कौन सी फोर्स में जाना है वो भी आप डिसाइड कर सकते हो, ये भी आप पे डिपेंड करता है। इसमें आपको चॉइस डालना रहता है एक से लेकर आठ तक। आप सबसे पहले कौन सी फोर्स में जाना चाहता है उसको फर्स्ट नंबर पे डाल सकते हो, और अगर आपके नंबर आते हैं तो आप उस फोर्स को ज्वाइन भी कर सकते हो। इतनी स्वतंत्रता इसमें रहती है। इसके बाद में ये जो क्राइटेरिया के जो छूटे हैं वो मैंने आपको बता दी है कि ओबीसी के लिए इसमें एज रिलेशन तीन साल का होता है, एससी एसटी के लिए पांच साल का होता है। नॉर्मली इसका एज क्राइटेरिया अठारह से तेईस साल है। इसके बाद में आपका आ गया पेपर। पेपर में मैं आपको अगर बताऊं थोड़ा सा डिटेल में आप देख लीजिए पेपर में क्या क्या होता है, एक बार आपके लिए बहुत जरूरी है पेपर के लिए देखना। इसका जो पेपर होता है वो पूरे सौ नंबर का होता है, ठीक है, सौ नंबर का पेपर होता है। इसमें क्या होता है, रीजनिंग पच्चीस क्वेश्चन होते हैं पच्चीस नंबर के, ठीक है। उसके बाद में मैथ्स पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। उसके बाद में जीके और जीएस भी हम बोल सकते हैं, उसमें कंबाइंड ही रहता है, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। इसके बाद में रहता है इंग्लिश और हिंदी ऑप्शन में रहती है, घबराने की जरूरत नहीं है इंग्लिश सुन के, इसमें हिंदी भी ऑप्शन में रहती है, यानी आपको चूज करना है कि आपको हिंदी करना है या इंग्लिश। पच्चीस क्वेश्चन होते हैं पच्चीस नंबर के, तो कुल मिला के सौ ही क्वेश्चन हो गए और सौ ही नंबर के हो गए। समय सीमा इसकी रहती है नब्बे मिनट, यानी नब्बे मिनट का आपको समय मिलेगा इसके लिए पूरा का पूरा नब्बे मिनट में आपको ये सौ क्वेश्चन करने हैं, आप आसानी से इसके कर सकते हो, क्योंकि पेपर भी बहुत ईजी है। कई बच्चे जो गांव देहात से बिलोंग करते हैं उनके पंगा रहता है इंग्लिश का, तो इंग्लिश और हिंदी दोनों ऑप्शन में आप आसानी से इसको कर सकते हो। ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बहुत ही आराम से आसानी से इसको कर सकते हो। ये इसका पेपर का क्राइटेरिया रहता है। इसके बाद में इसका होता है लाडलो फिजिकल। चलिए हम आगे चलते हैं। देखिए इसके बाद में इसका क्या होता है फिजिकल। ये पूरी जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ वही जानकारी लिखी हुई है सारी की सारी, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, ध्यान रखिए। ठीक है, ये पूरी डिटेल में वही चीजें बता रखी है। एनसीसी सी सर्टिफिकेट के इसमें देखो, जो एनसीसी सी सर्टिफिकेट वाला जो बच्चा है उसको पांच नंबर मिलता है। पांच परसेंट का मतलब सौ नंबर का पेपर है तो पांच नंबर मिलता है। बी सर्टिफिकेट वाले को तीन नंबर मिलता है और ए सर्टिफिकेट वाले को दो नंबर मिलता है। ये भी बहुत अच्छी बात है जो बच्चे एनसीसी कर रहे हैं उन सभी के लिए। ठीक है, पेपर में उसको पांच नंबर सी सर्टिफिकेट के, बी सर्टिफिकेट के तीन नंबर और ए सर्टिफिकेट के दो नंबर भी मिलेंगे। जिन बच्चों के एनसीसी कर रहे हैं उनको भी ये फायदा मिल जाएगा लाडलो। अब आगे चलते हैं। चलिए जो जानकारी मैं बताता जा रहा हूँ वही सारी चीजें। ये फॉर्म भरने की फीस सौ रुपये है, एस सी एस टी के लिए ये फीस भी नहीं लगती, महिलाओं के लिए ये फीस भी नहीं लगती। अब ये दे रखें स्टेट जहाँ से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। अब इसका जो क्राइटेरिया ये देखो, पेपर का मैंने आपको बता दिया नब्बे मिनट का क्राइटेरिया। अभी जैसे मैंने आपको बताया था बोर्ड पे, आप सबने देखा होगा, पच्चीस पच्चीस मार्क के चार पार्ट है इसमें और टोटल नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा। क्वेश्चनों की अगर संख्या देखें तो सौ हो गई और नंबरों की संख्या भी सौ हो गई। हिंदी और इंग्लिश ये दोनों मध्यम है, ये नहीं दोनों में से आपको एक करना, जो आपकी इच्छा हो वो आप पे डिपेंड करेगा। ठीक है, अब इसके बाद में हम आगे चलते हैं। इसके बाद में इसमें होता है लाडलो फिजिकल, जो पेपर पास करता है फिर एक कट ऑफ आती है, उस कट ऑफ के बाद में आपका होता है फिजिकल। फिजिकल का जो क्राइटेरिया ये देखिए मैं आपके सामने यहाँ पर आ भी गया है और मैं भी आपको बता देता हूँ। ठीक है, फिजिकल में इसके क्या क्या होता है चलिए देखिए। लड़कों के लिए पांच किलोमीटर की रनिंग जिसमें चौबीस मिनट का समय दिया जाता है। ठीक है, और लड़कियों के लिए सोलह सौ मीटर की रनिंग जिसमें साढ़े आठ मिनट का समय दिया जाता है। जो हिल एरिया है जैसे लद्दाख वदाख, वहां पर क्या ऑक्सीजन की कमी होती है, तो वहां पर इसका जो क्राइटेरिया लड़कों के लिए सोलह सौ मीटर की रनिंग साढ़े छह मिनट का समय रहता है, लड़कियों के लिए आठ सौ मीटर की रनिंग और चार मिनट का समय रहता है। इसके अलावा इसके फिजिकल में क्या रहता है वो मैं आपको एक बार थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूं, आप अच्छे से देख लीजिए भाई। इसके अलावा जो इसके फिजिकल में रहता है वो मैं आपको बता दूं, इसके फिजिकल का स्टैंडर्ड रहता है जैसे लड़कों के लिए पांच किलोमीटर रनिंग चौबीस मिनट का समय, ठीक है, पांच किलोमीटर रनिंग चौबीस मिनट का समय रहता है।
170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हो, अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हो, अगर आप एससी कैटेगरी से हो। एसटी कैटेगरी के छात्रों के लिए इसमें एक सौ बासठ सेंटीमीटर ही चाहिए। एसटी कैटेगरी में हाइट की छूट दी गई है आठ सेमी की, ठीक है। ये इसका पूरा फिजिकल लेवल है, इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं होता। हाँ, एक सीने यानी चेस्ट मेजरमेंट होता लड़कों का, जिसमें आपका सतहत्तर से बयासी होना चाहिए, मुख्यतः मांगा जाता वैसे अस्सी से पिचासी है, मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन अगर आपका सतहत्तर से बयासी है तो भी आपको फेल नहीं किया जाता है। ये हो गया लड़कों के लिए। लड़कियों के लिए सोलह सौ मीटर की रनिंग, समय रहता है इसके लिए साढ़े आठ मिनट का, ठीक है। हाइट लड़कियों की चाहिए वन फिफ्टी सेवन सेमी। अगर कोई लड़की एसटी कैटेगरी से है कोई बच्ची तो उसके लिए वन फिफ्टी टू सेंटीमीटर, ठीक है। लड़कियों का चेस्ट मेजरमेंट होता नहीं है, तो ये इसका फिजिकल स्टैंडर्ड है। अब फिजिकल पास करने के बाद में क्या होगा, एक कट ऑफ आएगी फिर से, और फिर जो बच्चे पास होंगे उनका होगा मेडिकल, ठीक है। मेडिकल में भी मैं आपको बता दूं, Army के मेडिकल और ssc के gd के मेडिकल में काफी कुछ डिफरेंस है, कुछ बदलाव भी रहते हैं, थोड़ा आसान होता है और कुछ हार्ड भी होता है। दोनों का अलग अलग स्टैंडर्ड है, इसलिए अलग अलग चीजें चेक होती है, ठीक है। फिर मेडिकल पास होने के बाद में इसका होता है फाइनल सिलेक्शन। फिर आपका डिपेंड करता है कि आप कौन से फोर्स में ज्वाइन होते हो। ये है पूरा ssc gd का मसला। ये notification मैंने आपको दिखा दी है, ठीक है। ये जो मैंने आपको डिटेल बताई वही सारी डिटेल इसके notification में दी गई है लाडलो, ठीक है। जो मैंने आपको बताया। इसके बाद में क्या देखो, ये हाइट क्राइटेरिया एक सौ सत्तर सेंटीमीटर मेल के लिए, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, एसटी कैटेगरी के लिए कैंडिडेट के लिए बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, फीमेल के लिए पचास पचास सेंटीमीटर। जो क्राइटेरिया मैंने आपको बताया है वही इसमें क्राइटेरिया लगता है, ठीक है। तो ये है पूरी ssc gd की जीडी। अब आप देख लीजिए कि आप इसमें अगर फिट बैठते हैं तो आपको जरूर इसकी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि इतने बड़े पोस्टों पर, हाँ एक बात और ध्यान रखिए, अग्निवीर नहीं है, टूर ऑफ ड्यूटी नहीं है, इसमें एक बार लग गए मतलब लग गए, फिर वारे न्यारे, फिर आराम से शादी रचाओ, कोई टेंशन नहीं है। चार साल नौकरी छूट जाने का डर नहीं है इसमें। साठ साल की नौकरी है, आप साठ साल की उम्र तक इस नौकरी को कर सकते हो, यानी बहुत लंबी नौकरी है। पेंशन सुविधा इसमें अब नहीं है, एनपीएस है, न्यू पेंशन सिस्टम है, ओपीएस हट गया, जो ओल्ड पेंशन स्कीम थी वो हट गई है, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये पूरी की पूरी ssc gd की जानकारी थी, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। जय हिंद, जय भारत।